दोस्तों YouTube पर व्यूज लाने का तो बहुत सारा सोर्स होता है, लेकिन ये जो YouTube search का सोर्स है ना, ये आपके कंट्रोल में होता है, आपके हाथों में होता है, लेकिन आप लोग ना इसको यूज नहीं करते हो। अगर आप अपने अंदर की सारे सेटिंग को लगा दोगे, पूरा दम लगा दोगे ना, तो कोई भी वीडियो, चाहे कितना भी बेकार वीडियो हो, उस वीडियो को आप इजीली YouTube search में लेके जा सकते हो। जैसे कि यहाँ पे आप लाइव प्रूफ देख लो, ये जो मेरा वीडियो है ना, इस वीडियो को यूट्यूब ने बिल्कुल भी प्रमोट नहीं किया, इस वीडियो पे यूट्यूब ने मुझे बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं किया। यहाँ पे देखो रिकमेंडेशन का ग्राफ कैसे कर दिया डाउन, और भी देखो सबका व्यूज डाउन हो गया, इसका भी व्यूज डाउन कर दिया, बट मैंने हार नहीं माना, अपने अंदर का सारा ताकत लगा दिया और अपने इस वीडियो को दोबारा मैंने search में भेज दिया और अभी के टाइम पर इस वीडियो पर अच्छा खासा व्यूज आ रहा है। जैसे कि यहाँ पे देखो, जब वीडियो को मैं अपलोड किया था तो ग्राफ देखो कैसे नीचे की तरफ जा रहा था, यहाँ पे देखो ग्राफ नीचे की तरफ जा रहा था, बट मैं तो हार मानने वाला हूं नहीं, मैं अपने अंदर की सारा सेटिंग को लगाया, उसके बाद अपने वीडियो को यूट्यूब search में भेज दिया। फिर अभी के टाइम पर देखो ग्राफ कैसे ऊपर की तरफ जाना स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। अभी जो ग्राफ है ना, ये ऊपर की तरफ जा रहा है। तो दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने यूट्यूब की कोई भी वीडियो को search में बहुत ईजिली कैसे भेज सकते हो, चाहे कोई भी वीडियो। अगर आपका वीडियो ठीक ठाक है बट यूट्यूब ने उसको सपोर्ट नहीं किया, यूट्यूब ने प्रमोट नहीं किया ना, तो आप खुद का ताकत लगा के अपने वीडियो को search में ईजिली भेज सकते हो। क्योंकि दोस्तों अगर आप यूट्यूब पर जाकर मैक्सिमम कीवर्ड पर search करोगे ना, तो वहां पर आपको मेरी वीडियो नजर आ जाएगी। अगर आप search करोगे सब्सक्राइबर्स kaise badhaye तो कहीं ना कहीं मेरी वीडियो आ जाएगी। अगर आप search करोगे कि views kaise badhaye तो कहीं ना कहीं मेरी वीडियो आ जाएगी। अगर आप search करोगे वॉच टाइम kaise badhaye तो मेरी वीडियो आएगी। अगर search करोगे कि शॉर्ट video viral kaise kare फिर भी मेरी वीडियो आ जाएगी। क्यों? क्योंकि मैं अपने अंदर के सारा का सारा ताकत लगा के अपने वीडियो को यूट्यूब search में लेके चला जाता हूँ। चाहे यूट्यूब हमारे वीडियो को रिकमेंड करे या ना करे, ब्राउज फीचर में भेजे या ना भेजे, बट search में तो मैं खुद से ही भेज लेता हूँ, ठीक है। तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने वीडियो को खुद से यूट्यूब search में लेके जा सकते हो, ठीक है। search में लेके जाना वो आपके कंट्रोल में होता है, आपके हाथों में होता है। दोस्तों आप यहाँ पे देख लो, जैसे कि मेरे इस वीडियो पर अभी के टाइम पर रियल टाइम ग्यारह हजार व्यूज आ रहा है। कैसे? सिर्फ और सिर्फ आ रहा है यहाँ पे search से, मैक्सिमम व्यूज आ रहा है search से। तो चलिए आपको बताता हूँ कि कैसे करके आप अपने वीडियो को search में लेके जा सकते हो, ठीक है। लेकिन दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले यहाँ पे देखो, कल वाले वीडियो के विनर ये भाई हुए हैं, तो इसका लिंक मैंने अपने कम्युनिटी में शेयर कर दिया हूँ। तो सिंपली जाके आप लोग इस भाई को सपोर्ट कर देना, इस भाई के चैनल को कर लेना सब्सक्राइब। और जिसको नहीं पता है मैं बता दूं कि मैं डेली एक बंदे का प्रमोशन बिल्कुल फ्री में करता हूं, जिसके लिए आपको हमारे इस वीडियो को बस लाइक कर देना है, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके वीडियो में कोई भी कमेंट कर देना है, क्योंकि हम कमेंट से विनर निकालते हैं, जिसका भी कमेंट हाईलाइट होता है उसके चैनल का प्रमोशन बिल्कुल फ्री में कर देते हैं। तो दोस्तों चलिए अब बढ़ते हैं अपने वीडियो की तरफ। तो दोस्तों यहाँ पे देखो, मैंने आखिर इस वीडियो में ट्रिक क्या लगाया था, दिमाग क्या लगाया था, ये मैं आपको बताऊंगा ना, फिर आप ऑटोमेटिक सीख जाओगे और आप खुद की वीडियो को ईजिली search में लेके चला जाओगे, ठीक है। जैसे कि मैंने आपको दिखाई दूं, यहाँ पे ग्राफ देख लो। सबसे पहले जब मैं वीडियो को डाला था ना, तो यहाँ पे काफी ज्यादा मेरा व्यूज डाउन था, वीडियो डाला था काफी ज्यादा व्यूज डाउन था, अगले दिन तक व्यूज नहीं आया था। उसके बाद मैंने इस पे काम किया था। लेकिन अब बात करते हैं कि आखिर मैंने काम क्या किया था, कौन सा ट्रिक लगाया था। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, जब आप कोई भी वीडियो को डालोगे, जैसे कि मेरा ये वीडियो था, ठीक है, तो आपको सबसे पहले वीडियो के एनालिटिक्स पे जाना है, परफॉर्मेंस में जाना है, ठीक है। यहाँ पे जाने के बाद आपको देखना है, यहाँ पे आपको क्या देखना है, यहाँ पे आपको बहुत सारा ऑप्शन मिल जाएगा रियल टाइम वगैरह, तो आपको ये समय नहीं करना है, आपको यहाँ पे आ जाना है रीच वाले सेक्शन पे, ठीक है। इसके ऊपर कर देना है क्लिक। क्लिक करने के बाद दोस्तों अब देखो यहाँ पे आपको टोटल दो काम करना पड़ेगा, सिर्फ दो ही काम करोगे ना तो आपका वीडियो search में ऑटोमेटिक जाएगी ही जाएगी। बस आपका वीडियो ना थोड़ा सा ठीक ठाक होना चाहिए, ऐसा नहीं कि एकदम बेकार वीडियो है कोई भी क्लिक कर रहा है और मैं कर रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए। बस आपका वीडियो थोड़ा बहुत ठीक ठाक होना चाहिए, फिर search में आएगा ही आएगा।
अब देखो आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पे आना है रीच में। यहाँ पे आने के बाद आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है, फिर आपको यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन मिल जाएगा। जैसे कि देखो यहाँ पे आ चुका है external site, how you find this video, ये सब आएगा। एंड थोड़ा और नीचे करोगे ना तो आपके सामने यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा यूट्यूब search टर्म। ये देखो आपको एक काम यहाँ करना है और एक काम और एक जगह करना है, बस दो काम करना है, फिर search में आएगा ही आएगा। यहाँ पे जो आपको मिलता है यूट्यूब search टर्म, यहाँ पे क्या होता है, सिर्फ आप अपने video को search कराने का ही काम होता है। यहाँ पे जैसे कि आपको क्या करना है, सबसे पहले कर देना इसके ऊपर क्लिक। इसके ऊपर क्लिक करोगे तो आपके सामने यहाँ पे बहुत सारा कीवर्ड आ जाएगा। यहाँ पे देखो बहुत सारा अलग अलग कीवर्ड आ चुका है, ठीक है, ये सब कीवर्ड आ चुका है और यही सब कीवर्ड से आपके वीडियो पर व्यूज आ रहा है। चाहे पांच व्यूज आए, दस व्यूज आए, पचास व्यूज आए या तो एक हज़ार व्यूज आए, यही सब कीवर्ड से search करने पे आपको वीडियो पर व्यूज आ रहा है, मतलब कहीं ना कहीं शो होगी आपको वीडियो आ रहा है। तो दोस्तों आपको सबसे पहला काम क्या करना है, यहाँ पे आपको देखना है कि कौन कौन सा कीवर्ड परसेंटेज में आ रहा है। जीरो परसेंट नहीं, एक परसेंट कम से कम होना चाहिए। जैसे कि देखो ये आ रहा है चौरासी पॉइंट तीन परसेंट, ये है नौ पॉइंट तीन परसेंट, ये है तीन परसेंट, ये है वन परसेंट और ये है जीरो पॉइंट टू परसेंट। तो आपको ये वाला में काम नहीं करना, आपको वन तक काम करना है, एक तक, एक से नीचे का परसेंट रहेगा उसमें काम नहीं करना है। मतलब आपको यहाँ से लेकर यहाँ तक इतने सारे कीवर्ड में काम करना है। तो सबसे पहले क्या करना है, आपको यहाँ पे एक स्क्रीनशॉट ले लेना है, ठीक है। स्क्रीनशॉट लेने के बाद दोस्तों सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे टोटल चार कीवर्ड को ले लेता हूँ, बाकी कीवर्ड को मैं नहीं लेने वाला हूँ। अब यहाँ से मैं कर देता हूँ इसको सेव। सेव करने के बाद आपको क्या करना है, आपको चले जाना है सिंपली ये वाले एप्लीकेशन में, कॉपी टेक्स्ट ऑन स्क्रीन, ठीक है। ये एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर पे मिल जाएगा, कॉपी टेक्स्ट टू पिक्चर या तो कॉपी टेक्स्ट ऑन स्क्रीन करके बहुत सारा मिल जाएगा, ठीक है। तो आपको एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद आपको क्या करना है, सिंपली यहाँ पे देखो आपको गैलरी से वही वाले फोटोज को ले लेना है। देखो इस एप्लीकेशन का काम क्या है पता है, कोई भी लिखा हुआ चीज को ये टेक्स्ट में कन्वर्ट करके दे देगा। जैसे कि यहाँ पे देखो ये तो फोटोज में लिखा हुआ है, बट ये क्या करेगा, ये एप्लीकेशन आपको टेक्स्ट में लिखा हुआ चीज में कन्वर्ट करके दे देगा। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सिंपली यहाँ से आप पूरा कर लेना है सिलेक्ट। जैसे कि देखो मैं यहाँ से कर लेता हूँ पूरा का पूरा सिलेक्ट, ठीक है, कुछ इस प्रकार से यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ। चलो एक मिनट, यहाँ से इसको मैं थोड़ा सा कट करता हूँ। ये देखो सिलेक्ट हो चुका है। अब क्या करता हूँ, यहाँ से कर देता हूँ सही। जैसे मैं सर्च करूंगा तो यहाँ पे देखो क्या होगा, एक्सट्रैक्ट हो रहा है, ठीक है। तो दोस्तों अब क्या करेंगे, सिंपली इसके ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ से इसको पूरा का पूरा कर लेंगे कॉपी, ठीक है। यहाँ से चलो इसको कर लेते हैं पूरा का पूरा कॉपी, सिलेक्ट ऑल कर लिए हैं, यहाँ से करते हैं कॉपी एंड गाइस यहाँ से आते हैं अपने नोट्स में, ठीक है। सबसे पहले आपको कॉपी करना है, फिर आपको चले जाना अपने नोट्स में। चलिए यहाँ पे नोट्स में आते हैं और यहाँ पे कर देते हैं पेस्ट। तो दोस्तों यहाँ पे जो परसेंटेज दिख रहा है ना, इस परसेंटेज को आपको यहाँ से कट कर देना है। तो चलिए मैं इसको भी यहाँ पे कट कर देता हूँ कुछ इस प्रकार से, ठीक है। इसको भी कट कर दिया हूँ। अब क्या करता हूँ, इसको भी यहाँ पे कट कर देता हूँ, हो गया। अब मैं क्या करता हूँ, इसको भी यहाँ से कर देता हूँ कट, ठीक है। परसेंटेज को भी कट कर दिया हूँ। तो यहाँ पे मैंने टोटल ये चार कीवर्ड को निकाल लिया हूँ। अब मेरे चैनल पर search से जितने भी व्यूज आ रहे हैं, चाहे चार व्यूज आ रहे हैं, पांच व्यूज आ रहे हैं या तो पांच हजार आ रहे हैं, जितना भी व्यूज आ रहे हैं, यही सब कीवर्ड के search करने पे आ रहे हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे ये सब कीवर्ड को ऐड कर लेना है। ऐड करने के बाद अभी आपका काम खत्म नहीं हुआ, अभी देखो आपको search में लेके जाना है ना, हंड्रेड परसेंट जाएगा। बस ध्यान से देखो, मैं जो तरीका लगाता हूँ वही आपको बताने वाला।
आपको फिर से चले जाना है अपने वाई स्टूडियो एप्लीकेशन में। यहाँ पे आने के बाद अब क्या करना है, जैसे कि आपने सर्च टर्म में तो काम अपना कर लिया, बट अभी इसका पूरा काम नहीं हुआ है, ध्यान से देखो। अब थोड़ा और नीचे की तरफ स्क्रॉल करोगे फिर आपके सामने यहाँ पे आएगा कंटेंट सजेशन this video. यहाँ पे आपको टोटल पांच या छह वीडियो शो हो जाएंगे। जैसे कि देखो पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, टोटल पांच वीडियो आ चुका है। तो अब आपको एक काम यहाँ करना है एंड यहाँ काम करने के बाद आपको अपने वीडियो में एक्सट्रैक्ट करना है सारा कीवर्ड टैग वगैरह को। कैसे करना है ये भी आपको इस वीडियो में पता चलेगा, ध्यान से बस देखते जाओ, सारा प्रोसेस को समझ लेना, ठीक है। अब दोस्तों देखो क्या करना है, यहाँ पर आपको देखना है कि कौन कौन कीवर्ड के नीचे आपके वीडियो सजेस्ट कर रही है। जैसे कि यहाँ सजेशंस का मतलब क्या होता है पता है, अगर यूट्यूब पर कोई और की वीडियो देख रहा है तो उसके नीचे आपका वीडियो शो हो रहा है, वो हो गया सजेशन। अगर मान लो आप अभी मेरे इस वीडियो को देख रहे हो और इसके नीचे अगर कोई ना कोई वीडियो आपको दिख रहा होगा ना, तो वो हो गया हमारे वीडियो के सजेशन में वो सब वीडियो आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे देखना कि कौन कौन कीवर्ड के सजेशन में हमारा वीडियो शो हो रहा है। जैसे कि देखो इसका टॉपिक क्या है, सब्सक्राइबर्स kaise badhaye, तो इस वीडियो के सजेशन में मेरा वीडियो आ रहा है, तो हमें इस पर काम नहीं करना है। मेरा टॉपिक तो अलग है, ये है चैनल कैसे बनाए, ठीक है। तो अब क्या करूंगा, यहाँ पे देखो दूसरा क्या है, शॉर्ट video viral kaise kare, ठीक है। तो इस पर भी मैं काम नहीं करूंगा क्योंकि मेरा टॉपिक है यूट्यूब चैनल कैसे बनाएं। अब देखो तीसरा क्या है, यहाँ पे देखो यूट्यूब पर वीडियो अपलोड करने का सही तरीका, इस पर भी मुझे काम नहीं करना है। लेकिन दोस्तों अब उसके नीचे यहाँ पे देखो क्या है, यूट्यूब चैनल कैसे बनाएं, सेम टू सेम मेरा ही टॉपिक है, मेरा भी टॉपिक है यूट्यूब चैनल कैसे बनाएं और ये भी टॉपिक है यूट्यूब चैनल कैसे बनाएं। एंड इसके नीचे भी देखो यहाँ पे भी है यूट्यूब चैनल कैसे बनाएं। तो आपको यही सब टॉपिक पे काम करना है। कैसे, आपका जो भी टॉपिक रहेगा, जैसे कि मेरे वीडियो का टॉपिक है यूट्यूब चैनल कैसे बनाएं, तो मैं क्या करूंगा, मैं ये सब कीवर्ड के सजेशन में अपने वीडियो को नहीं भेजूंगा, मैं यही सब अपने कैटेगरी से मिलता जुलता, अपने टॉपिक से मिलता जुलता कीवर्ड पर काम करूंगा। जैसे कि देखो मेरा टॉपिक है यूट्यूब चैनल कैसे बनाएं और इसका भी टॉपिक है यूट्यूब चैनल कैसे बनाएं, इसका भी टॉपिक है यूट्यूब चैनल कैसे बनाएं। तो अब मैं ये सब में ट्रिक लगाऊंगा, ये सब में दिमाग लगाऊंगा। जैसे कि देखो सबसे पहले क्या करता हूँ, मैं पहला वाला इसके ऊपर करता हूँ क्लिक। जैसे इसके ऊपर क्लिक करूंगा तो यहाँ पे देखो बिल्कुल ध्यान से, ठीक है, यहाँ पे जैसे मैं इसके ऊपर क्लिक किया हूँ तो ये आ चुका है कुछ इस प्रकार से। तो सिंपली मैं इसके ऊपर यहाँ पे क्लिक करता हूँ, ठीक है। क्लिक करने के बाद दोस्तों हम सीधे रिडायरेक्ट हो जाएंगे यूट्यूब एप्लीकेशन में। जैसे कि यहाँ पे क्या करता हूँ, वीडियो को करता हूँ प्यूज, प्यूज करने के बाद इसको करता हूँ शेयर, लिंक को शेयर मतलब कॉपी कर लिया हूँ। कॉपी करने के बाद आपको इस वीडियो के टाइटल को आपको कर लेना है कॉपी। टाइटल कॉपी करने के लिए वाई टूल्स नाम से एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर पे मिल जाएगा, जाके डाउनलोड कर लेना, फ्री का एप्लीकेशन है। जैसे कि देखो यहाँ पे क्या करना है, आपको सिंपली यहाँ पे पेस्ट करना है एंड करना है गो। फिर यहाँ पे देखो आपको ऑप्शन मिल जाएगा कॉपी टाइटल का, ठीक है, आपको कर देना है इसके ऊपर क्लिक, फिर इसका टाइटल हो जाएगा कॉपी। कॉपी करने के बाद क्या करना है, आपको फिर से नोट्स में आना है और यहाँ पे नीचे की तरफ कहीं पे भी सेव कर लेना है, ठीक है, ये हो गया। एंड अभी देखो इसके बाद क्या करना है, ये तो आपने कर लिया, ये तो हमने इसका टाइटल कॉपी कर लिया। अब और देखो इसके भी सजेशन में हमारे वीडियो आ रहा है, तो क्या करूंगा, सेम टॉपिक है, चैनल कैसे बनाए, मेरा भी टॉपिक यही है और इसका भी टॉपिक यही है। तो अब मैं क्या करूंगा, इसके चैनल पर यहाँ से कर लूंगा विजिट, ठीक है, इसके वीडियोस पे। अब क्या करूंगा, मैं सिंपली इसके वीडियो के लिंक को कर लूंगा कॉपी यहाँ से, ठीक है, बिल्कुल ध्यान से देखो, करता हूँ शेयर और यहाँ से करता हूँ लिंक को कॉपी। सजेशन का मतलब क्या होता है पता है, अगर कोई इनके वीडियो को देख रहा है तो यहाँ पे नीचे, जैसे कि यहाँ पे देखो मनोज देखा वीडियो शो हो रहा है ना, यहाँ पे हमारे वीडियो शो हो रहा है, ये हो गया सजेशन। तो अब क्या करूंगा, इसको कॉपी कर लिया हूँ। कॉपी करने के बाद दोस्तों फिर से क्या करेंगे, उसी एप्लीकेशन में जाएंगे, वाई टूल्स वाला जो एप्लीकेशन है, यहाँ पे आने के बाद सिंपली यहाँ पे अपने लिंक को करते हैं पेस्ट, ठीक है, उस वीडियो के लिंक को यहाँ पे डालता हूँ। डालने के बाद यहाँ पे करता हूँ गो एंड गाइस यहाँ से अब इसके भी टाइटल को कर लेते हैं यहाँ से पूरी तरीके से कॉपी, ठीक है।
दोनों का टाइटल को हमने यहाँ से कॉपी कर लिया है, ठीक है। कॉपी करने के बाद क्या करते हैं, अब यहाँ पे कर लेते हैं इस प्रकार से, चलो यहाँ पे कर लेते हैं पेस्ट, ठीक है। पहला काम आपने कर लिया। सबसे पहला काम आपका हो गया कि search में जो जो कीवर्ड से views आ रहा है वो सब कीवर्ड को आपको निकाल लेना है। एंड दूसरा, आपका जो भी टॉपिक है, जिस टॉपिक पे वीडियो बनाए हो ना, उसी टॉपिक के सजेशन में जो भी वीडियो आ रहा है उसका टाइटल निकाल लेना है। जैसे कि मेरा टॉपिक था कि यूट्यूब चैनल कैसे बनाए, तो यहाँ पे देखो यूट्यूब चैनल कैसे बनाए, ये सब वीडियो के सजेशन में मेरा वीडियो आ रहा था, तो मैंने इन सब का टॉपिक निकाल लिया हूँ, यहाँ पे टाइटल निकाल लिया हूँ। निकालने के बाद क्या करना है, आपको सिंपली चले जाना है अपने उसी वीडियो में, ठीक है। ये देखो ये मेरा वीडियो है, वीडियो में आ चुके हैं, यहाँ से बैक आते हैं एंड यहाँ पे आने के बाद आपको सिंपली चले जाना एडिट वाले सेक्शन पे, ठीक है। एडिट वाले सेक्शन पे आना है एंड सबसे पहले क्या करना है पता है, यहाँ पे एडिट पे जाने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे अपने टाइटल में चेक करना है कि आपका टाइटल में क्या क्या कीवर्ड डाले हो। यूट्यूब चैनल कैसे बनाए, यूट्यूब चैनल कैसे बनाए, क्रिएट यूट्यूब चैनल, यहाँ पे मैंने तीन कीवर्ड रखा हूँ। अब आपको क्या करना है, आपको जाना है यहाँ पे और देखना है कीवर्ड में जो जो आपने वहाँ पे डाला है, ठीक है, जो जो टाइटल में जो जो कीवर्ड डाला है वो सब कीवर्ड यहाँ पे है या नहीं है। तो यूट्यूब चैनल कैसे बनाए ये तो है, यूट्यूब चैनल कैसे बनाए ये भी है, यूट्यूब चैनल कैसे बनेगा ये कीवर्ड को मैंने ऐड नहीं किया हूँ। तो अब मैं क्या करूंगा, सिंपली इस कीवर्ड को यहाँ से यहाँ कर लेता हूँ कॉपी, ठीक है। कॉपी करने के बाद दोस्तों मैं क्या करूंगा, यहाँ पे एक चीज़ को इसको कट कर दूंगा, क्रिएट यूट्यूब चैनल, इसको मैं नहीं रखूंगा, ठीक है। यहाँ पे क्या करूंगा, मैं इसको कर दूंगा यहाँ पे ऐड, ठीक है, क्योंकि इसी कीवर्ड से मेरा views आ रहा है, ये जो कीवर्ड है इस कीवर्ड से views आ रहा है। इससे पहले जो था ना क्रिएट यूट्यूब चैनल, उससे मेरा कुछ भी views नहीं आ रहा था, वो रिकमेंड नहीं कर रहा था, तो मैंने इसको कट कर दिया हूँ, उसके जगह मैंने ये वाला डाल दिया हूँ। बाकी ये तो मेरा ऑलरेडी है, ये भी ऑलरेडी है, ठीक है, ये तो ऑलरेडी, ये काम हो गया। अब क्या करना है, यहाँ पर आपको फिर से आना है, इन चारों यहाँ पे जो दिख रहा है टॉपिक, ठीक है, मतलब कीवर्ड, इसको कर लेना है कॉपी। कॉपी करने के बाद दोस्तों आपको चले जाना है सिंपली यहाँ पे, और यहाँ पे आपको आना है डिस्क्रिप्शन में। डिस्क्रिप्शन में आने के बाद सबसे टॉप में आपको क्या करना है, आपको सबसे टॉप में यहाँ पे लिख देना है, वही सब कीवर्ड को ऐड कर देना है। जैसे कि देखो मैंने यहाँ पे ऑलरेडी पहले यहाँ पे ऐड कर रखा हूँ, ठीक है, तो कुछ इसी प्रकार से आपको यहाँ पे कर देना है ऐड। ऐड कर दोगे, ऐड करने के बाद आपको क्या करना है, आपको फिर से आना है एंड यहाँ पे आपको जो जो टाइटल के, ठीक है, ये जो जो टाइटल को आपने यहाँ पे ऐड कर रखा है, मतलब लिख रखा है ना, इस टाइटल को भी कर लेना है कॉपी, क्योंकि यही सब टाइटल, यही सब जो वीडियो का टाइटल है ना, यही सब वीडियो के नीचे मेरा वीडियो वहाँ पे शो हो रहा था, रिकमेंड में आ रहा था, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, इसको भी यहाँ से कर लूँगा कॉपी, ठीक है, सॉरी एक मिनट, यहाँ से पेस्ट हो गया गलती से, चलो इसको यहाँ से कर लेता हूँ कॉपी। कॉपी करने के बाद दोस्तों मैं क्या करूँगा, फिर से यहाँ पे आऊँगा और यहाँ पे जहाँ पे जो हमारा टाइटल है ना उसके जस्ट नीचे कर दूंगा पेस्ट। जैसे कि देखो मैंने ऑलरेडी यहाँ पे पेस्ट कर रखा हूँ। तो कुछ इसी प्रकार से आपको काम करना है, बस आपको दो काम करना है, दो काम करके छोड़ देना है। इतना करने के बाद यहाँ से बैक आना है और एक बार क्या करना है, जो टाइटल है इस टाइटल को कॉपी करके कॉपी करके आपको अपने टैग में यहाँ पे डाल देना है। डालने के बाद आपको सिंपली क्या करना है, सेव वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करके कर देना है वीडियो को सेव। फिर आपको बस 12 घंटे तक वेट करना है, देखना हर हाल में आपका वीडियो रैंक करना स्टार्ट हो जाएगा। क्योंकि मैं अपने जितने भी वीडियो को रैंक कराता हूँ ना, मेरा जितना video search में आता है सारे वीडियो में यही स्ट्रेटजी को यूज करता हूँ, यही तरीका को लगाता हूँ। तो आप भी ट्राई करो, अगर आपका वीडियो अच्छा रहा ना तो पक्का आपका video search में आ जाएगा, चाहे एक नंबर में आए, दो नंबर में आए, पांच नंबर में आए, बट search में आना स्टार्ट हो जाएगा। तो बस आज के वीडियो में यही था। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं कोई और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।